प्रिय दर्शकों नमस्कार। आइए सुनते हैं आज के मुख्य समाचार। उड़ान योजना के तहत राउरकेला हवाई अड्डे से वाणिज्यिक उड़ान शुरू। SAIL RSP के कैलसानिंग प्लांट दो विभाग में सृजनी पुरस्कार सह मेला समारोह आयोजित। और हमारी आज़ादी का अमृत महोत्सव श्रृंखला में आज की शख्सियत हैं श्री बैकुंठनाथ पटनायक। अब समाचार विस्तार से। राउरकेला हवाई अड्डे से उड़ान योजना के तहत वाणिज्यिक उड़ान का संचालन 7 जनवरी 2023 को राउरकेला वासियों द्वारा उत्साहपूर्ण स्वागत के बीच शुरू हुआ। पहली उड़ान अलायंस एयरवेज का एटीआर बहत्तर विमान भुवनेश्वर से दिन के करीब 12 बजे राउरकेला पहुंचा। माननीय केंद्रीय नागर विमानन और इस्पात मंत्री श्री ज्योतिरादित्य सिंधिया, माननीय केंद्रीय शिक्षा मंत्री और कौशल विकास और उद्यमिता मंत्री श्री धर्मेंद्र प्रधान, माननीय राज्य नागर विमानन मंत्री सेवानिवृत्त जनरल डॉक्टर वी के सिंह ने वर्चुअल मोड पर उड़ान को हरी झंडी दिखाई। तत्पश्चात ओडिशा के माननीय मुख्यमंत्री श्री नवीन पटनायक ने कई अन्य गणमान्य व्यक्तियों की उपस्थिति में बीजू पटनायक अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम में उड़ान को भौतिक रूप से हरी झंडी दिखाई। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र की ओर से राउरकेला एयरपोर्ट पर सात तारीख की सुबह एक कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें वर्चुअल कार्यक्रम का सीधा प्रसारण किया गया। इस अवसर पर पहली वाणिज्यिक उड़ान के यात्रियों का स्वागत करने के लिए माननीय विधायक रघुनाथपल्ली श्री सुब्रत तराई, माननीय विधायक राउरकेला श्री शारदा प्रसाद नायक, माननीय विधायक सुंदरगढ़ सुश्री कुसुम टेटे, माननीय विधायक तलासर श्री भवानी शंकर भोई, माननीय सांसद सुंदरगढ़ श्री जुएल ओराम की प्रतिनिधि श्रीमती लतिका पटनायक, निदेशक प्रभारी राउरकेला इस्पात संयंत्र श्री अतनु भौमिक, SP Rourkela Shri Mukesh Kumar Bhamu, ADM Rourkela doctor Shubhankar Mahapatra, RSP और जिला प्रशासन के कई अन्य वरिष्ठ अधिकारी, राउरकेला चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स के सदस्य और विभिन्न राजनीतिक और सामाजिक संगठनों के प्रतिनिधि उपस्थित थे। उल्लेखनीय है कि भारत के माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के दूरदर्शी नेतृत्व में परिकल्पित उड़ान योजना भारत सरकार का एक क्षेत्रीय हवाई अड्डा विकास कार्यक्रम है और कम सेवित हवाई मार्ग के उन्नयन के लिए उठाए गए क्षेत्रीय कनेक्टिविटी योजना आरसीएस पहल का हिस्सा है। इसका लक्ष्य हवाई यात्रा को सभी के वहन करने योग्य किफ़ायती बनाना और भारत में आर्थिक विकास में सुधार लाना है। राउरकेला और उसके आसपास रहने वाले लोगों की लंबे समय से चली आ रही ज़रूरतों और सपनों को ध्यान में रखते हुए राउरकेला हवाई अड्डे को उड़ान योजना के तहत लिया गया था। तदनुसार भारत सरकार के नागर विमानन मंत्रालय के रनवे के विस्तार और सुदृढ़ीकरण और कई अन्य सुविधाओं के अलावा पूरे हवाई अड्डे के विकास पर लगभग 60 करोड़ रुपए खर्च किए। Steel authority of India limited ने हवाई अड्डे के विस्तार और उन्नयन के लिए अतिरिक्त एक एकड़ भूमि प्रदान की। 28 अक्टूबर 2022 को steel authority of India limited Rourkela इस्पात संयंत्र और भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण airport authority of India AAI के बीच एक समझौते पर हस्ताक्षर किए गए, जिससे हवाई अड्डे के वाणिज्यिक संचालन का मार्ग प्रशस्त किया गया। श्री ज्योतिरादित्य सिंधिया और श्री धर्मेंद्र प्रधान के लगातार मार्गदर्शन और पर्यवेक्षण में उन्नयन की प्रक्रिया को एक मजबूत गति मिली और 19 दिसंबर 2022 को डीजीसीए ने हवाई अड्डे को दो सी लाइसेंस प्रदान किया। राउरकेला के लिए गर्व का विषय बना राउरकेला में खेले जाने वाले विश्व कप हॉकी मैच के कारण हवाई अड्डे की तत्काल आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए कार्य बहुत तेजी से पूरा किया गया। राउरकेला इस्पात संयंत्र हवाई अड्डे का मालिक है और हवाई अड्डे का पूरा खर्च वहन कर रहा है, जो तीन करोड़ रुपए प्रतिवर्ष से अधिक होगा। SAIL की ओर से भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण airport authority of India AAI RSP हवाई अड्डे का संचालन और प्रबंधन करेगा, जबकि राज्य सरकार सुरक्षा, अग्निशमन सेवाएं और एम्बुलेंस सेवाएं प्रदान करेगी। राउरकेला हवाई अड्डे के संचालन से न केवल शहर की संयोजकता, कनेक्टिविटी कई गुना बढ़ेगी, बल्कि स्वास्थ्य, शैक्षणिक, पर्यटन और वाणिज्यिक क्षेत्रों को भी बढ़ावा मिलेगा। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र के कैलसानिंग प्लांट दो के कर्मचारियों के लिए 6 जनवरी को एक सृजनी मेला सह पुरस्कार वितरण समारोह आयोजित किया गया। महाप्रबंधक प्रभारी सीपी दो श्री डी महांती समारोह के मुख्य अतिथि थे। वरिष्ठ प्रबंधक आईएडी श्री एस एस पुनिया और यूनिट के अन्य वरिष्ठ अधिकारी इस अवसर पर उपस्थित थे। समारोह में विभाग के अधिकारियों, पुरस्कार विजेताओं और कर्मचारियों ने भाग लिया। इस अवसर पर बोलते हुए श्री महांती ने सृजनी पुरस्कार विजेताओं को बधाई दी और संयंत्र के लाभ के लिए योजना में अधिक से अधिक संख्या में भाग लेने के लिए सभी को प्रोत्साहित किया। श्री एस एस पुनिया ने संयंत्र में सृजनी सृजनशील योजना की समग्र अवधारणा और स्थिति के बारे में विस्तार से बताया।
नब्बे सुझावों को पुरस्कृत किया गया, जिनमें से 22 को पहले से कार्यान्वित किया गया है। कार्यान्वित सुझावों के लिए पाँच हज़ार सात सौ रुपये का नगद पुरस्कार दिया गया। कार्यान्वित सुझावों से तेरह लाख रुपए का आवर्ती लाभ और पंद्रह लाख रुपए का एक मुश्त लाभ अर्जित करने में मदद मिली है। मेले के दौरान कुल 136 सुझाव मिले। सहायक महाप्रबंधक सीपी दो श्री डी के पात्र ने सभा का स्वागत किया और समारोह का संचालन किया। वरिष्ठ प्रबंधक सीपी दो श्री बाबुला नाहक ने औपचारिक रूप से धन्यवाद ज्ञापित किया। आज़ादी का अमृत महोत्सव श्रृंखला के भाग के रूप में SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र ओडिशा के स्वतंत्रता सेनानियों और प्रतिष्ठित व्यक्तित्वों पर समाचारों की एक कड़ी प्रस्तुत कर रहा है। आज के व्यक्तित्व हैं श्री बैकुंठनाथ पटनायक। 14 सितंबर 1904 को कटक जिले के बडम्बा में जन्मे बैकुंठनाथ पटनायक ओडिया साहित्य के सबुजा युग के कट्टरपंथी थे। 1965 में केंद्र साहित्यिक अकादमी ने उन्हें उनकी कविता उत्तरायण के लिए सम्मानित किया। उनकी काव्य पुस्तकों में मुक्तिपथे, अरुणाश्री, काव्य संचयन, बिल्वमंगला, उत्तरायण और काव्यात्मक लघु नाटक में कायनतिका शामिल है। सुप्रसिद्ध गायिका सुश्री सुनंदा पटनायक बैकुंठनाथ की बेटी हैं। 26 सितंबर उन्नीस को उनका निधन हो गया। और इसी के साथ हम आज के हिंदी समाचार को यहीं विराम देते हैं। नमस्कार।